Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is C.S. Phayal and this video में हम पढ़ने जा रहे हैं Limitations of Departmental Stores के बारे में. Okay, so what it says, ये बोलता है कि कोई भी चीज फायदो के साथ नहीं आती है, सिर्फ हर एक चीज से related होता है, कुछ नुकसांस और ये बात तो अब आपको याद ही हो गई होगी, क्योंकि मैं जब भी advantages, limitations बढ़ाती हूँ, मैं हमेशा ये बात बोलती हूँ, क्योंकि actually ये valid भी है, ऐसा ही होता है तो हमने advantages फिनिश कर लिए हैं, अब हम limitations भी पढ़ लेते हैं Limitations में ये बोलता है, lack of personal attention Okay, आप अपने बगलवाली store में चाहेंगे, वहाँ आप कुछ भी बोलेंगे, आपको दुकांदर खुद जवाब देगा, आपको बताएगा, आपको क्या चाहिए, ये ऐसा है, इसके ये features है, इसमें ये मिलेगा, वो मिलेगा आपको यहाँ मिल रही है personal attention यही चीज अगर आप departmental store में करते हैं, आप गए departmental store में, expecting कि सब लोग आपके उपर कूछ जाएंगे, और आपको बोलेंगे, सर आपको क्या चोई है, हम बताते हैं, इसमें क्या है, ऐसा नहीं होता आपको खुद जाना पड़ता है, खुद समान पिक करना पड़ता है, खुद ही रीट करना पड़ता है, उसके अंदर क्या-क्या दिया हुआ है कोई आपकी as such मदद करने नहीं आता, unless and until you ask for it ऐसा नहीं बोल रहे हो, वापे लोग नहीं होते हैं, वापे होते हैं लोग लहिकिन जब तक आप उन्हें नहीं बुलाते हैं तब तक वो आपके पस नहीं आते हैं तो यहां पे आप personal attention enjoyed नहीं कर पाते हैं कोई इंसान आपके ऊपर खड़ा नहीं रहता है आपको guidance provide करने के लिए So यह चीज है Second it says high operating cost As these stores give more emphasis on providing services Their operating costs tend to be higher side इनकी हम मानते हैं इनकी normal cost बहुत कम होती है मतलब इनकी कहीं से भी चीज ले आने वाली चीज मतलब जो cost होते हैं वो बहुत कम होते हैं तो कि large scale में deal करते हैं लेकिन at the same time इनकी operating cost बहुत जादा होती है Reason being इतने सारे departments है हर एक department की operating cost होगी उसको combine करेंगे तो कितनी निकल जाएगी बहुत निकल जाएगी These costs in turn make the prices of the goods high अब यह बोलते हैं भईया operating cost high है मतलब ऐसा मानों आप rent pay करना यह करना है वो करना बहुत सारे चीज़े होते हैं अब वो high रहेगा तो आपको अपने products का price भी high करना पड़ेगा आप ऐसा मानिए आपका cost बहुत high है जिस भी nature का हो और आप सिर्फ charge कर रहे हैं 2 रुपे, 4 रुपे क्या अपने सось से ज्यादा profit margin increase करना पड़ेगा तब दी आपका काम चल पाएगा तो उसके साथ साथ आप अपना profit margin बढ़ा लीजे जिससके वजह से आपकी cost आपके ओपर भारी नहीं पड़ेगे और आप profit earn कर पाएंगे इनने तो अपने फाइदा के लिए यह कर दिया पर इससे नुकसान किसका हुआ customer का customer को 10 रुपे मिलने वाली चीज कितने की मिलेगी 15 रुपे की और ऐसे में customer क्या आपके पास आएगा क्या आप जाएंगे फिर यह बोलते हैं high possibility of loss as a result of high operating cost and large-scale operation the chances of incurring losses in the departmental store are high यह बोलते हैं देखिए भी यह इसको ऐसे भी लिंक कर सकते हैं जहां पर investment जादा होती है न वहार रिस्क भी जादा होता है और वहां अगर गलती से loss हो जाए तो वो भी जादा ही होता है so यह इहां पर क्या बोलते हैं यह बोलते हैं operating cost इतनी high है और दस्तरे की cost आड़ हो जाती है उसके बाद profit कहां से निकलेगा नहीं निकलेगा और आइस्ता आइस्ता इतनी चीज़े stagnant हो जाएंगे कि आपके cost भी recover नहीं हो पाएगे और इसको हम क्या बोलते हैं loss वाली situation और जब recurring nature में losses होंगे तो आपके पास कोई option भी नहीं बचेगा instead of collapsing that particular or closing that particular departmental store so इतने तरह से आपकी क्या हो जाते हैं नुक्षान हो जाते हैं last आपका disadvantage बोलता है inconvenient location as a departmental store is generally situated at a central location it is not convenient for the purchase of goods that are needed at a short notice मुझे अभी घर में बैठे बैठे realized हुआ मतलब मैं maggी बनाने की सोची थी I realize maggie masala खतम है अब क्या मैं यहां से निकल के 4-5-10 km दूर जाऊंगी departmental store में maggie masala लेने के लिए Will I do that? No मैं कहां जाऊंगी मेरी locality में जो एक छोटा सा grocery shop होगा वहां जाऊंगी तो कहीं न कहीं यह बोलते हैं भीया यह ना एक बहुत वो चीज है हमने इसे plus point में भी पढ़ा था हमने क्या पढ़ा था? कि यह usually centrally located होते हैं ताकि हर एरिया के लोग यहां पर आ पाए यह residential एरिया में नहीं होते हैं ताकि सिर्फ वो residential एरिया के लोग उसका फाइदा ना उठा पाएं बाकि सब लोग भी उठा पाएं तो ऐसे सिनारियो में जब यह residential एरिया में नहीं है इस इंसान को अगर चीज चाहिए तो वो अपने एरिया वाई दुकान के पास जाएगा या इसके पास आएगा ओविस्टी इसके पास जाएगा इसके पास नहीं आएगा तो यह थोड़ा सा inconvenient भी हो जाता है sometimes अगर आपको short done notice में items चाहिए होते हैं आप इतना travel करके नहीं जाओगे central location पे यह प्रेफर कि यार थोटे मुटी आइटम ही तो हैं दो चार आइटम ही तो हैं अपनी locality से ही खरीद लेते हैं तो यह भी क्या है एक disadvantage है हमारे लिए किसके लिए हमारे लिए इन स्पाइड आप सम फीज़ी लिमिटेशन देपार्टमेंट वाली चीज़ी है किसके लिए वेस्टन कंट्रीज में इंडिया में अभी इन सब चीजों का इतना कल्सर नहीं है इतना हम इतने advance नहीं हुआ है कि इन सब चीजों में वो करें No doubt है हमारे यहां पर भी No doubt हमारे यहां पर crowd भी है जो उन सारी जगे जाता है लेकिन उतने level का नहीं है जितना western nations में होता है क्योंकि उनकी तो basic खरीदना भी यहीं से ही होता है हमारे साथ ऐसा नहीं है हम मन्त में एक या दो बार यहां पर जाना पसंद करते हैं not like on daily basis right so western nation में काफी जादा कल्चर है हमारे यहां पर इतना नहीं है जो कि future में बढ़ सकता है obviously that's it for this video यहां हमने limitations पढ़े इससे पहले advantages पढ़े थे उससे पहले हमने features पढ़े थे so I hope departmental stores आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होंगे अब हम शुरू करने चाहरे है हमारा second large retail जो retailers का जो example होता है वो so stay tuned for that and if you want notes of this chapter to magnetrange.com पर जाके आप notes ले सकते that's our official website जिसका link is provided in the description box इसके अलावा अगर आपको कोई भी doubt है तो आप comment section में पूछ सकते हैं thank you so much for watching